कल भारतीय जनता पार्टी की तरफ से देर शाम अपने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की गई, जिसमें कई ऐसे लोग हैं जिनका पत्ता कट गया, यानी कि जिनका टिकट जो है उन्हें नहीं दिया गया, जो पहले अपनी जनता के बीच में काम नहीं करके आए हैं, क्योंकि बाकायदा जो है कई बैठकें की गई, उसके बाद ये निर्णय लिया गया। कई ऐसे युवा हैं जिन्हें टिकट दिया गया, कई ऐसी महिलाएं हैं जिन्हें टिकट दिया गया, लेकिन इन सब के बीच में सबकी निगाहें इस बात पर टिकी हुई थी कि क्या पीएम नरेंद्र मोदी जो है वो एक बार फिर से वाराणसी सीट से ही उम्मीदवार के तौर पर उतरेंगे। तो हुआ भी कुछ ऐसा ही, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है एक बार फिर से लोकसभा चुनावों में वाराणसी सीट से ही चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे। लेकिन आप ये बात जानते होंगे कि कई ऐसे सेलिब्रिटीज हैं, चाहे वो बॉलीवुड से हों, चाहे वो भोजपुरी मूवी इंडस्ट्री से हों या फिर टॉलीवुड से हों, उन्हें जो है मौका दिया जाता है ताकि वो जनता के बीच में जा सके और अपने ग्लैमर की वजह से, अपने फैन बेस की वजह से जो है वो चुनावी मैदान में उतरकर चुनाव जीत सके। इस बार भी भारतीय जनता पार्टी ने कई ऐसे लोगों को टिकट दिया है, या तो वो दोबारा चुनावी मैदान में उतर रहे हैं या तो वो पहली बार उतर रहे हैं। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ ऐसे कौन से बड़े नाम हैं जिन्हें टिकट दिया गया है। देखिए, चार भोजपुरी सितारे जो है वो इस बार मैदान में होंगे, उनके बारे में आपको बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले आप समझिए पवन सिंह। पवन सिंह को पश्चिम बंगाल की आसनसोल सीट से टिकट दिया गया है। उनके सामने हो सकता है कि शत्रुघ्न सिन्हा जो है वो खड़े हों, क्योंकि पहले टीएमसी से जो है शत्रुघ्न सिन्हा ही इस सीट पर जो है वो चुनाव उपचुनाव में जो है उन्होंने जीत दर्ज की थी। हालांकि 2014 में हमने देखा था कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के पास ये सीट गई थी, 2019 में भी ये सीट जो है वो भारतीय जनता पार्टी के पास गई थी, लेकिन उपचुनाव जिसकी वजह से हुए जिसमें शत्रुघ्न सिन्हा जो है वो टीएमसी से जीत चुके हैं। गोरखपुर की बात करें, गोरखपुर से भोजपुरी सितारे और मौजूदा सांसद रवि किशन ही चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे। हमने देखा भी है कि गोरखपुर जब भी रवि किशन जाते हैं उनका फैन बेस किस तरीके का स्ट्रांग है और अब पॉलिटिकली इवेंट्स में भी वो किस तरीके से अप, जो है लगातार अपनी बात मुखर तरीके से रखते आ रखे हैं। इतना ही नहीं, भोजपुरी स्टार मनोज तिवारी लगातार तीसरी बार उत्तर पूर्वी दिल्ली से जो है वो मैदान में होंगे। नॉर्थ ईस्ट दिल्ली से जो है एक बार फिर से मनोज तिवारी को टिकट दिया गया है। आजमगढ़ से सांसद दिनेश लाल यादव जो है एक बार फिर से मैदान में होंगे। भोजपुरी स्टार है दिनेश लाल यादव और पिछली बार जब वो चुनाव में उतरे भी थे तो हमने देखा था किस तरीके की उनकी फैन फॉलोइंग है कि वो जीत कर जो है वो चुनाव आए थे और एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी ने उनके ऊपर भरोसा जताया है। तो ये चार भोजपुरी सितारों के अलावा देखिए कई मनोरंजन जगत के चेहरे भी जो है वो इस लिस्ट में शामिल है। अभिनेत्री हेमा मालिनी को एक बार फिर से जो है मथुरा से मैदान में उतारा गया है। हालांकि मथुरा में उनकी फैन बेस जो है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है और वो जमीनी स्तर पर भी लगातार काम करती आई है। वहां वो मथुरा में जो है लोगों के बीच में जाती हैं, लोगों से बात करती हैं, समझती हैं। अगर बात करें मलयालम एक्टर सुरेश गोपी की, तो उन्हें केरल की त्रिशूर सीट से जो है मैदान में उतारा गया है। और टॉलीवुड एक्टर रह चुकी लॉकेट चटर्जी पश्चिम बंगाल की हुगली सीट से मैदान में होंगी। लॉकेट चटर्जी को हम देखते रहे हैं कि आखिर किस तरीके से महिलाओं की बात, खासकर भी संदेश खाली में बात करें तो संदेश खाली में किस तरीके से जो है वो लगातार महिलाओं की बात ऊपर रख रही थी। उन्होंने ये लगातार कहा था कि देखिए बहुत जरूरी हो जाता है कि महिलाओं को जो है आगे बढ़कर अपनी बात रखनी चाहिए। तो इन सब के बीच में ये वो तमाम सेलिब्रिटीज हैं, मनोरंजन जगत से, टीवी जगत से, इतना ही नहीं फिल्म इंडस्ट्री से, टॉलीवुड से, ये वो तमाम लोग जिन्हें भारतीय जनता पार्टी की तरफ से टिकट दिया गया है और जो आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी के लिए कैंपेन करते हुए जो है नजर आएंगे।